हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry team CLC। स्वागत है आपका CLC का डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। स्टूडेंट्स, आपने खूब सारे साल पर टेस्ट दिए हैं। आज हो गई है 30 अप्रैल और 7 मई को एग्जाम है। निश्चित रूप से आपकी तैयारी स्टूडेंट्स बहुत अच्छी है, आपने सैकड़ों क्लासेज ली है, आप बहुत अनुशासन के साथ में आपने पढ़ाई की है और टेस्ट में होने वाली गलतियों को आपने बहुत सही ढंग से आपने उसको सुधारा है। तो निश्चित रूप से स्टूडेंट 7 मई हमारी होगी, 7 मई को बहुत अच्छा रिजल्ट अपना रहने वाला है। तो स्टूडेंट, अपन आज DANGAL05 का सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। इस पेपर में कुछ अगर गलतियां आपकी हुई है तो उन गलतियों से अपन सीखते हुए अपन NEET 2023 एग्जाम जो होने वाला है अपना, उसमें ऐसी कोई गलती अपन दोहराएंगे नहीं। तो अपन स्टूडेंट देखने जा रहे हैं सॉल्यूशन केमिस्ट्री का। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 151 स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में क्या दिया है, डाईबोरेन के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो डाईबोरेन स्टूडेंट आप जानते हो कि बोरॉन फैमिली के अंदर हाइड्राइड है जो कि डाइमेरिक फॉर्म में रहता है। और इसके अंदर सबसे पहला स्टेटमेंट दे रखा है student, diborane is a coloured. तो स्टूडेंट डाईबोरेन जो कलर्ड नहीं होता, ठीक है ना, वो कलरलेस होता है, हाईली टॉक्सिक इन नेचर। तो ये टॉक्सिक तो होता है, ये बात तो ठीक है, बट ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया स्टूडेंट्स। नेक्स्ट पॉइंट दे रखा आपको, laboratory method for preparation for diborane involve the oxidation of sodium borohydride with iodine. Student ये स्टेटमेंट अपना करेक्ट है, ये स्टेटमेंट अपना करेक्ट है क्योंकि ये रिएक्शन आपने देखी होगी, B two S six, B two S six का फॉर्मेशन अपन सोडियम बोरोहाइड्राइड के द्वारा अपन करवाते हैं। सोडियम बोरोहाइड्राइड के द्वारा अपन रिएक्शन कराते हैं तो स्टूडेंट्स में बनता क्या है, NaI बनता है, B2S6 बनता है और बाई प्रोडक्ट यहाँ पर हाइड्रोजन भी बनता है। तो ये बात तो एकदम करेक्ट है। It burn in oxygen releasing an enormous amount of energy. तो ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये जलता है, है ना। और एनसीईआरटी के अंदर ये पॉइंट आपको दे भी रखा है, B2H6 जो है वो एयर की प्रेजेंस में रिएक्शन करके, ठीक है ना, BOH का whole thrice and water molecule बनता है। और डेल्टा एच का मान स्टूडेंट्स काफी ज्यादा होता है, इसके अंदर एनसीईआरटी का डाटा है 1976 किलोजूल पर मोल। तो ये स्टेटमेंट भी अपना करेक्ट है। तो ये वर्ड जैसा दे रखा है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हीट आपको नजर भी आ रही है स्टूडेंट, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Borane are readily hydrolysed by water to give metaboric acid. Student ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया है। बोरेन को जब अपन हाइड्रोलाइज करवाते हैं, ठीक है ना, तो वहां पर स्टूडेंट बोरिक एसिड बनता है, मेटाबोरिक एसिड नहीं बनता है। तो ये रिएक्शन होप आप जानते होंगे। तो इसमें बी और सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं students. The lanthanide ion that would show colour. तो स्टूडेंट लेंथेनम की अगर अपन बात करें, ठीक है ना, तो लेंथेनम आप जानते हो कि इसके अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, जीरो।
ठीक है ना। लेंथेनम के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो होगा। आप जानते हो इसके अंदर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन जीरोन आएगा, ठीक है। तो unpaired electron four F zero है, फाइव डी जीरो है, ठीक है ना, और सिक्स एस जीरो है। सभी इलेक्ट्रॉन आपने निकाल दिए हैं, तो निश्चित रूप से ये तो क्या होगा बोलो, अनपेड इलेक्ट्रॉन ही एब्सेंट है तो ये कलरलेस होगा। ल्यूटेशियम की अगर अपन बात करें स्टूडेंट, तो ल्यूटेशियम फोर एफ सीरीज का लास्ट एलिमेंट है, लास्ट एलिमेंट है। तो ल्यूटेशियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है student xenon four F four F fourteen five D one six S two. तो अगर स्टूडेंट ये ल्यूटेशियम प्लस थ्री आयन के बारे में अपन बात करें तो xenon four F fourteen configuration होगा, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, जीरो। तो ये एफ एफ ट्रांजिशन से कलर नहीं शो करेगा, तो ये भी एक प्रकार से कलर है ना नहीं देगा। अब स्टूडेंट अपने पास दो आयन और दे रखे हैं, ठीक है ना, दोनों में अनपेड इलेक्ट्रॉन है। देखो अगर इस समेरियम आयन के बारे में अपन बात करें, ठीक है, तो देखो इसके अंदर प्लस थ्री के अंदर फोर एफ फाइव, इसके अंदर फोर एफ फाइव कॉन्फ़िगरेशन होगा, मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन इसके अंदर कितने होंगे, पांच। तो इस वाले में अनपेड इलेक्ट्रॉन पांच है स्टूडेंट। और जीडी प्लस थ्री की अगर अपन बात करें तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, जीनॉन फोर एफ सेवन, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कितने हैं, सात। लेकिन स्टूडेंट ये जो कॉन्फ़िगरेशन है जीडी के लिए, इसके अंदर हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन होगा, हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होगा, और हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के कारण अगर इलेक्ट्रॉन एफ एफ ट्रांजिशन में पार्टिसिपेट करता है तो इसकी सिमेट्री डिस्टर्ब होगी, स्टेबिलिटी डिस्टर्ब होगी। तो ये एफ एफ ट्रांजिशन में इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करता है, जिससे सिमेट्री डिस्टर्ब ना हो, ठीक है, इसलिए ये कलर, कलर्ड प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा। तो यहाँ पर आंसर कौन सा होगा, समेरियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, यूरोपियम, ठीक है ना, इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात की है तो यूरोपियम एलिमेंट जो है वो एक लेंथेनाइड एलिमेंट है, लेंथेनाइड एलिमेंट है, और ये फोर एफ सीरीज के अंदर ये सिक्स्थ नंबर एलिमेंट है। सीरियम से लेकर ल्यूटेशियम तक टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, फोर्टीन। उसमें सिक्स्थ नंबर का एलिमेंट कौन है, है ना, यूरोपियम। तो यूरोपियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो स्टूडेंट ये होता है four F seven five D zero six S two. आप सिक्स नंबर का एलिमेंट है, आप अगर ऐसा सोचते हो तो ये कॉन्फ़िगरेशन सही नहीं है, ठीक है ना। इसमें होता क्या है, ये इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाता है इधर, तो कॉन्फ़िगरेशन आपका आंसर कौन सा होगा, ये वाला। तो ये कॉन्फ़िगरेशन कहाँ दे रखा है अपने को, ये दे रखा है four F seven five D zero six S two. Next question, the depressant N S C N. तो स्टूडेंट ये क्वेश्चन मेटलर्जी का है, और मेटलर्जी के अंदर जब अपन बात करते हैं फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड की, तो फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड जो है स्टूडेंट, इसके अंदर होता क्या है, ये सल्फाइड ओर के लिए अपन काम में लेते हैं, और सल्फाइड ओर के अंदर जब एक से ज्यादा more than one sulphide ore हो, more than one sulphide ore हो, ठीक है ना। तो एक पर्टिकुलर सल्फाइड और को अपन फ्रोथ में ले जाने दें, ठीक है, और किसी पर्टिकुलर सल्फाइड और को अपने को डिप्रेस करना हो, फ्रोथ में जाने से रोकना हो, तो डिप्रेसेंट एक्टिवेटर जैसे वर्ड्स जो है वो यहाँ पर टर्मिनोलॉजी आती है। तो स्टूडेंट अगर पीबीएस और, अ, ZNS का अगर मिक्सर है, ठीक है ना, तो अगर अपन NaCN डालते हैं तो NaCN क्या करता है स्टूडेंट, ZNS के साथ में कॉम्प्लेक्स बनाकर इसको फ्रोथ में जाने से रोकता है, तो ये NaCN ZNS के लिए डिप्रेसेंट का काम करता है। तो अब देख लेते हैं, use to separate PBS, no, ठीक है ना, यूज टू सेपरेट पीबीएस, इसमें भी आगे आगे भी पढ़ते हैं अपन, फ्रॉम ZNS, है ना, by forming complex with ZNS। Student इसके अंदर देखो ये चीज सही दे रखी है, इस साइड अपन अगर पढ़े कि ZNS के साथ में कॉम्प्लेक्स बनाकर by forming complex with ZNS, तो अपन ये कह सकते हैं ZNS के साथ में कॉम्प्लेक्स बनाकर PBS से ZNS को सेपरेट किया जाता है इससे, तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, सेकंड। नेक्स्ट देखो student, select the correct statement about the hydrolysis. तो हाइड्रोलाइसिस की अगर अपने स्टूडेंट्स बात करें तो ये काफी डिटेल का पूरा टॉपिक है जिसमें आपने पी ब्लॉक के अंदर बहुत सारे कोवलेंट हैलाइड्स के अपने हाइड्रोलाइसिस के बारे में आपने देखा होगा। मैं बात करना चाह रहा हूँ BCl3 के बारे में। तो BCl3 के अंदर आप जानते हो कि वाटर मॉलिक्यूल का अटैक किस पर होगा, बोरोन पर होगा, ठीक है। तो बोरोन पर अटैक होगा तो यहाँ पर बनेगा क्या स्टूडेंट, BOH का होल थ्राइस और थ्री एच सी एल, या फिर आप इसको क्या लिख सकते हो, एच थ्री बी ओ थ्री। तो देखो इसके हाइड्रोलाइसिस का प्रोडक्ट तो ये बनता है। अगर अपन NCl3 की बात करें तो यहाँ पर अटैक वाटर मॉलिक्यूल का किस पर होगा, क्लोरीन पर। तो यहाँ पर स्टूडेंट वाटर मॉलिक्यूल का अटैक होगा तो यहाँ पर तीन एच ओ सी एल बनेगा और अमोनिया यहाँ पर प्रोडक्ट के रूप में बनेगा। तो BCl3 का जो प्रोडक्ट है NCl3 हाइड्रोलाइसिस पर HOCl देगा, बात सही है, और BCl3 जो है वो HCl देगा। तो स्टेटमेंट आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स में, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, question number 156, which of the following has smallest radius. अगर अपन डी ब्लॉक के अंदर अपन बात करें, एटॉमिक रेडियाई की बात करें, तो लेफ्ट टू राइट जाने पर सीरीज में पहले साइज घटती है और in the mid of the series size almost same and in the end of series slightly increase. तो स्टूडेंट इसके अंदर जो साइज दे रखी है वो एटॉमिक रेडियाई की बजाय एटॉमिक रेडियाई में स्पेशली अपने को आयोनिक रेडियाई अपने को डिस्कस कर रखी है, ठीक है। तो अपन बात करते हैं थ्री डी की। देखो अगर अपन बात करें स्टूडेंट प्लस टू रेडियाई की तो सबसे छोटा कौन होता है, निकल प्लस टू, ठीक है ना, ये ऑर्डर आप देख सकते हैं। और अगर प्लस थ्री की बात करें तो अगर मैंने सारे नहीं लिखे हैं इसके अंदर सारे दस एलिमेंट, बट इसके अंदर आप एक पॉइंट ध्यान रख सकते हो कि अगर चाहे प्लस टू की बात हो चाहे एम प्लस थ्री रेडियाई की बात हो, सबसे स्मॉलेस्ट कौन होगा, एन आई प्लस टू। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, सेकंड। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following which do not contain S S linkage. तो स्टूडेंट आप सब इनके बारे में जानते होंगे, मैं डायरेक्ट आंसर पे आता हूँ। इसके अंदर सल्फर एस ओ थ्री का ट्राइमर है, अगर एस ओ थ्री का जो ट्राइमर अपन बनाते हैं तो एस थ्री ओ नाइन बनेगा और इसके अंदर स्टूडेंट कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है, ठीक है ना। तो इस स्ट्रक्चर के अंदर अपन देख पा रहे हैं स्टूडेंट कोई यहाँ पर, ये देखो एस ओ थ्री जो है, ठीक है, एस ओ थ्री की यहाँ पर तीन यूनिट है, इसके अंदर एस ओ एस बॉन्ड है, एस एस बॉन्ड यहाँ पर नहीं है, तो आंसर कौन सा जाएगा आपका, थर्ड। बाकी आप जैसे ये अपन डाईथायोनेट की बात करें तो इसमें एस एस बॉन्ड प्रेजेंट होगा, ठीक है ना, और इसमें थायोसल्फेट के अंदर भी आप जानते हो एस एस बॉन्ड होगा, तो आंसर अपने को मिल चुका है स्टूडेंट इसमें कौन सा, third. A pair of compound which have odd, student इसके अंदर थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर एड की बजाय odd. Odd electrons in the group NO, CO, Cl, O2, N2O5, SO2, O3। तो स्टूडेंट NO की बात करें अपन तो इसके अंदर आप वैलेंस इलेक्ट्रॉन जोड़ के बता सकते हो कि ये ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। इसके पास एट इलेक्ट्रॉन है, इसके पास सेवन फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हो गया, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, है ना। एक तो आपका आंसर ये वाला होगा ऑड, इसमें फोर्टीन है, इवन हो गया, और ये फिर से क्या होगा, ऑड। ऑड कैसे होगा, इसके अंदर सी एल ओ टू की अगर अपन बात करें, double bond O, double bond O, और यहाँ पर ये एक अकेला इलेक्ट्रॉन आपको मिल रहा है, ठीक है, तो ये ऑड इलेक्ट्रॉन है। एन टू ओ फाइव की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो आप जानते हो कि इसके अंदर सभी इलेक्ट्रॉन जो पेयर्ड कंडीशन में कोई ऑड इलेक्ट्रॉन आपको नहीं मिलेगा। ओ थ्री की अगर अपन बात करें, एस ओ टू की बात करें तो एस ओ टू के अंदर भी स्टूडेंट यहाँ पर कोई ऑड इलेक्ट्रॉन आपको नहीं मिल रहा है। और ओ थ्री की अगर अपन बात करें तो ओ थ्री के अंदर भी आपको कोई ऑड इलेक्ट्रॉन नहीं मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब ऑड इलेक्ट्रॉन अपने पास NO और ClO2। Uh, which of the following is correct increasing order of lone pair of electrons uh, on the central atom? तो अपन देखते हैं स्टूडेंट्स, I F seven के अंदर आयोडीन के पास में सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन और सातों के सात बॉन्ड बना रहे हैं, तो यहाँ पर सेवन सिग्मा है और लोन पेयर यहाँ पर कितना है स्टूडेंट, जीरो। I F five की बात करें स्टूडेंट अपन तो यहाँ पर पांच तो बॉन्ड पेयर है, ठीक है, और एक लोन पेयर है, क्योंकि अपन जानते हैं कि इसके पास तो आयोडीन इसके पास एक लोन पेयर है, ठीक है ना। तो इसके पास सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, पांच बॉन्ड बना रहे हैं, तो एक लोन पेयर यहाँ पर है। C L F three chlorine के पास अगेन सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, जिसमें तीन तो फ्लोरीन के साथ में बॉन्ड बन रहे हैं और यहाँ पर दो लोन पेयर है। और जिनॉन फ्लोराइड की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट इसके पास तीन लोन पेयर है, ठीक है ना। आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से दो तो बॉन्ड बना रहे हैं और यहाँ पर तीन। तो ये पहला ही आपको आंसर मिल गया है। इसमें लोन पेयर जीरो है, इसमें वन है, इसमें टू है और इसमें कितना है three. The relative stability of C N, C N plus, C N minus. तो अपन देखते हैं स्टूडेंट, सी एन माइनस के अंदर आप जानते हो कितने इलेक्ट्रॉन है, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। सी एन के अंदर स्टूडेंट थर्टीन इलेक्ट्रॉन और सी एन प्लस के अंदर ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन। अगर अपन एमओटी से बात करें तो एमओटी से अपन बात करें तो सिग्मा वन एस में आप इलेक्ट्रॉन भरोगे, फिर sigma star one S, one S के अंदर आप इलेक्ट्रॉन भरोगे। इसी प्रकार सिग्मा टू एस में इलेक्ट्रॉन भरोगे, फिर सिग्मा स्टार टू एस के अंदर। तो स्टूडेंट यहाँ तक अपने आठ इलेक्ट्रॉन अपने भर दिए। आठ के बाद में अपन पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई में इलेक्ट्रॉन इस टाइप से भरेंगे अपन, ठीक है ना। तो अपने पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए स्टूडेंट, आठ के बाद नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है ना, तो तेरह और चौदह। तो अपन ये कह सकते हैं कि अगर फोर्टीन इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, six minus zero by two बराबर थ्री पॉइंट जीरो। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर आपको किसमें मिलने वाला है स्टूडेंट, सी एन माइनस के अंदर। यहाँ पर स्टूडेंट आपको बॉन्ड ऑर्डर मिलने वाला है थ्री पॉइंट जीरो। और अगर मैं बात करूं तो इस एक इलेक्ट्रॉन को मैं यहाँ से हटा देता हूं, ठीक है, तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा टू पॉइंट फाइव और यहाँ पर कितना आएगा टू पॉइंट जीरो। तो बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है तो स्टेबिलिटी भी एक प्रकार से डिक्रीज होगी। तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, second. The correct sequence of increasing covalent character. तो कोवलेंट कैरेक्टर के बारे में क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो अपन देखो, अपन एल्कली मेटल्स के बारे में बात करें। सेकंड ए के अंदर ये कुछ एलिमेंट्स हैं, ये प्लस टू आयन बनाते हैं और ये प्लस वन आयन बनाते हैं। तो स्टूडेंट सबसे ज्यादा हाई फाई कौन होता है, बेरिलियम, ठीक है ना, और उसके बाद में मैग्नीशियम, फिर लिथियम, फिर कैल्शियम, इस टाइप का ऑर्डर होता है पोलराइजिंग पावर का। तो सबसे ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर किसमें आएगा, बेरिलियम के कंपाउंड में, उसके बाद मैग्नीशियम दे नहीं रखा है अपने को, लिथियम दे रखा है तो लिथियम, और उसके बाद में नंबर आएगा सोडियम। तो सबसे ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर बेरिलियम के अंदर, फिर लिथियम के अंदर, और सबसे कम होगा सोडियम में। आंसर कौन सा होगा, थर्ड।
हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which of the following structure of three ethyl two two dimethyl pentane is. आपको एक नाम दिया हुआ है three ethyl two two dimethyl pentane, इसका स्ट्रक्चर कौन सा होगा इनमें से? एक्चुअल में ये जो आपको दिए हुए मॉलिक्यूल्स हैं वो कंडेंस्ड फॉर्म में है, थोड़ा सा डिटेल में ड्रॉ करके फिर जाना है अपने को, देखना है इससे जो मैच करे, ट्राई करना पड़ेगा। जैसे मैं फर्स्ट ऑप्शन की बात करूं तो हमें कहा सी एस थ्री थ्राइस, सी एच थ्री थ्राइस बोलूं तो सी एच थ्री ग्रुप थ्री है, वन कार्बन से अटैच है और उस कार्बन के आगे नेक्स्ट है सी एच, सी एच पे अटैच है सी टू एच फाइव, ये इसकी ब्रांच बन जाएगी। फिर अपन कहें तो C H two, C H two, C H three, ये पहला ऑप्शन था। अब इसके अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो यहां से अगर अपन चले लॉन्ग चेन सेलेक्ट करें तो ये जो लॉन्ग चेन हुई वो कितने की हुई, सिक्स कार्बन की। तो वन टू थ्री फोर फाइव और एक सिक्स, सिक्स कार्बन का हेक्सेन है, तो ये तो अपने को पेंटेन लेना है, इसका मतलब अपना ऑप्शन नंबर वन रॉन्ग है। अब ऐसे ही अगर अपन चेक करें तो वन टू थ्री फोर फाइव, ये फाइव की चेन हो सकती है क्योंकि ब्रैकेट वाली ये जो है ये जो ग्रुप दिए हुए हैं ये एज ए ब्रांच आएंगे, तो इसका मतलब अपन सेकंड पे काम कर सकते हैं। जैसे ऊपर वाले में अपन नहीं भी ड्रॉ करते तो भी चलता। इसमें देखें तो वन टू थ्री फोर फाइव, इस पे भी काम किया जा सकता है। One two three, sorry one two three four five, मतलब बाकी के ऑप्शन में अपन सीधा चैन देखते हैं तो पेंटेन की आ रही है, लेकिन अब उसमें अपन और सेकंड वाले को डिटेल में ड्रॉ करें। C S three C methyl group two दिए हुए हैं तो मिथाइल मिथाइल अटैच कर लो। फिर इसके बाद कहें तो सी एच, सी एच पे अटैच करना है C two H five, C two H five के बाद आपको दिया हुआ है C H two C H three, ये दे रखा है। अब इस मॉलिक्यूल की लॉन्ग चेन लें तो ये आपकी लॉन्ग चेन हो गई भाई फाइव की पेंटेन। इस लॉन्ग चेन पे नंबरिंग अपन राइट से नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि यहां से फर्स्ट सबस्टिट्यूएंट थ्री पे आएगा, तो हम जाएंगे यहां से यूं जाएंगे थ्री फोर फाइव, तो ओवरऑल थ्री पे अपने बस दो ग्रुप मेथिल है, थर्ड वाला एथिल है, अल्फाबेटिकली नाम बताएंगे थ्री एथिल जैसा इसमें बता रहा है, टू टू डाई मेथिल पेंटेन, तो बिल्कुल परफेक्ट यही वाला मॉलिक्यूल है, तो इसका आंसर कंफर्म हो गया कौन सा, सेकंड, ये आएगा सेकंड आंसर रहेगा इसमें। अब बाकी को आप ऐसे चेक कर सकते हो, पैटर्न आपको मालूम हो ही गया है। नेक्स्ट देखिए, match the intermediates given column one. Column one में आपको इंटरमीडिएट दिए हुए free radical, carbocation, carbanion, their probable structure in column two, इनकी स्ट्रक्चर जो हो सकती है उनके साथ। तो देखो बेटा, अपने को फ्री रेडिकल, कैटायन और एनायन दिया है। फ्री रेडिकल बोले तो ट्राइगोनल प्लेनर है, पिरामिडल है, लीनियर है, ये मैच करना है। तो देखो फ्री रेडिकल क्या है, वन कार्बन, ऐसी स्पीसी जिसमें कार्बन पे एक सिंगल इलेक्ट्रॉन हो, कोई होमोकट हुआ उसमें ये स्पीसी जनरेट हुई, फ्री रेडिकल है। तो इस कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन आएगा वो क्या आएगा, sp2, three sigma से आएगा sp2। sp2 के लिए जो ज्योमेट्री होती है वो कौन सी इन तीनों में से, ट्राइगोनल प्लेनर, पिरामिडल नहीं, पिरामिडल के लिए तो sp3 होना चाहिए, लोन पेयर होना चाहिए। लीनियर भी नहीं, लीनियर के लिए sp hybridisation चलता है। तो फ्री रेडिकल की मैचिंग हो जाएगी किससे, ए से, मतलब वन की मैचिंग ए से, वन की मैचिंग ए से, ए से और वन की मैचिंग ए से। तो इसका मतलब ये कंफर्म हुआ कि थर्ड अपना आंसर तो नहीं होगा।
आगे देखो कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन वो स्पीसी है जिसमें हेट्रोकट होता है, कार्बन पॉजिटिव चार्ज कंटेनिंग होगा, थ्री वैलेंसी वाला होगा, इसमें भी जो कार्बन है वो sp2 hybrid होगा, प्लेनर ट्राइगोनल होगा। तो इसका मतलब कार्बोकैटायन के लिए भी क्या है, ए से मैचिंग होगी, मतलब टू की मैचिंग भी ए से, टू की ए से, यहाँ टू की प्रॉपर नहीं है, यहाँ भी टू की प्रॉपर नहीं है। ये लो साहब आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आंसर क्या आएगा, फर्स्ट। क्यों? क्योंकि कार्बेनायन जो है, कार्बेनायन एक नेगेटिव चार्ज कंटेनिंग, बोले तो इलेक्ट्रॉन पेयर कंटेनिंग कार्बन होगा, थ्री वैलेंसी वाला होगा, कैटायन की तरह, फ्री रेडिकल की तरह, बट लोन पेयर होने की वजह से हाइब्रिडाइजेशन जो आएगा वो आएगा sp3। But sp3 में भी अपन कहें तो उसके लिए टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हो सकती है, बट उसकी अगर अपन शेप कहें तो कैसी होती है, पिरामिडल, तो बी से मैच होगा। वैसे भी यहाँ दिया हुआ है, वो अगर अपन आगे करना चाह रहे, वैसे अपना ऑप्शन की हेल्प ले रहे थे तो क्वेश्चन पहले सॉल्व हो गया था। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, which of the following will not show, not show geometrical, मतलब आपको वो मॉलिक्यूल सर्च करना है जो जीआई शो नहीं करता है, ज्यामितीय समन्वयता प्रदर्शित नहीं करता। तो देखो बेटा चारों ऑप्शन जो दिए हुए हैं वो इन के दिए हुए हैं, और इन वाले केस में क्या होता है, इन का मतलब डबल बॉन्ड पे रेस्ट्रिक्ट रोटेशन होता है, ग्रुप आपको फोर दिखा रहा है, फोर प्लेनर भी होते हैं, sp2 के हैं, तो बस वन एटम के वन कार्बन के ग्रुप दोनों डिफर हैं क्या, सेकंड के दोनों डिफर हैं क्या, ऐसा यहाँ तो है, यहाँ तो है, इसका मतलब जीआई शो करेगा। सेकंड वाले में भी यही है, बिल्कुल जीआई शो करेगा। थर्ड वाले में भी है, करेगा। फोर्थ में देखो बेटा क्या है, बेवकूफ बनाया हुआ है, होने को दोनों ग्रुप सेम है, मिथाइल का ही अपन शॉर्ट सिंबल देते हैं, एमई से भी लिख देते हैं, सी एस थ्री लिख दो, बात एक ही है, ये दोनों सेम है, इसलिए आपका आंसर फोर्थ रहेगा। फोर्थ वो मॉलिक्यूल है जिसमें जीआई की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, क्योंकि इनके दोनों रेस्ट्रिक्ट कार्बन जो होते हैं उन पे दोनों ग्रुप जो आए, इस लेफ्ट और राइट दोनों पे गया ग्रुप डिफर होने चाहिए, तो राइट वाला तो बिल्कुल परफेक्ट है, लेफ्ट वाले में प्रॉब्लम आ रही है, तो इसलिए आंसर जो रहेगा फोर्थ रहेगा। नेक्स्ट इसके बाद देखो, which is most reactive toward electrophilic reagent, electron स्नेही अभिकर्मक के प्रति कौन सा अधिक क्रियाशील। तो देखो बेटा आपके सामने जो मॉलिक्यूल है इनका करेक्टरिस्टिक रिएक्शन होता है ESR, electrophilic substitution reaction. तो इन पे अटैक जो करता है वो इलेक्ट्रोफाइल करता है, और इलेक्ट्रोफाइल अगर इन पे अटैक करता है तो ये रिंग जितनी इलेक्ट्रॉन रिच होगी, जिसमें बड़ा डोनर अटैच होगा, वही रिएक्टिव होगा, इलेक्ट्रोफाइल को वही लाइक करेगा। तो उस एंगल से अगर अपन चेक करें तो फर्स्ट वाला जो मॉलिक्यूल है उसके ऊपर प्लस एच प्लस आई और ये वाला प्लस एम का ग्रुप प्रेजेंट है, मतलब मीजोमेरिक इफेक्ट से भी डोनेट कर रहा है और वो वाला ग्रुप एच और आई से डोनेट कर रहा है। अगर मैं यहां देखूं तो ये दोनों दोनों ग्रुप ही प्लस एच वाले या प्लस आई वाले, ये वाला तो प्लस आई का भी नहीं है, अगर मैं उसका डोनर इफेक्ट ही कंसीडर करता हूं तो प्लस एच वाला है, तो ये तो अपना आंसर नहीं होगा क्योंकि इससे ज्यादा बेटर ये है, क्योंकि इसके पास एक प्लस एम का ग्रुप है। आप आगे जाए, इसमें भी ये वाला ग्रुप बराबर है, मैथिल मैथिल इक्वल हो गया। बात रही इसकी, ये प्लस एम तो है, लेकिन प्लस एम में अगर आप स्ट्रेंथ वाइज OH और NHCO को कंपेयर करो, क्योंकि NHCO क्या है, एक ऐसा ग्रुप है जिसमें पर्सनल उसकी खुद के लोन पेयर का सीओ से एक रेजोनेंस भी चल रहा है, जैसा यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बोले तो उसके कंपैरिजन में एक वीक डोनर होता है, तो ये भी अपने आंसर में नहीं आएगा, वो बेटर है। अब यहाँ देखिए C S three C S three, अब कंपटीशन दो में रहा, C S three C S three दोनों का सेम इंपैक्ट दे गए। अब बात रहती है OH और OR में, तो OH OR में जो ज्यादा बेटर डोनर होता है, प्लस एम का ऑर्डर जब अपन देखते हैं तो उसमें अपन कहें तो OH बेटर होगा, इसलिए फाइनली इसका आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, 1। Next, which of the following statement is incorrect. आपको स्टेटमेंट देखना है जो इनकरेक्ट है, कौन सा कथन असत्य है, ये चीज पहले मार्क कर लें, क्या जानना चाह रहे हैं, इनकरेक्ट स्टेटमेंट जानना चाह रहे हैं। It is found that the rate of reaction alkane with halogen F2Cl2 Br2I2, बिल्कुल ठीक बात है, एल्केन की रिएक्शन होती है FSR और फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन में हाई रिएक्टिव फ्लोरीन होता है, एक्सप्लोसिव रिएक्शन शो करता है, आयोडीन रिवर्सिबल शो करता है, रिएक्टिविटी ऑर्डर में कोई प्रॉब्लम नहीं, इनकरेक्ट नहीं, करेक्ट है। Alkane is also known as olefin, यही आपका आंसर है, क्योंकि एल्केन के लिए जो नेम चलता है पैराफिन, पैरम एफिन, लेस रिएक्टिव, लेकिन ओलिफिन होता है ऑयल फॉर्मिंग कंपाउंड, एल्कीन के लिए नेम चलता है। तो ये आपका आंसर रहेगा जो उसने इनकरेक्ट आपसे जानना चाहा है, सेकंड आंसर रहेगा। फर्स्ट राइट है, थर्ड देख लो, alkane are generally inert toward acid base oxidising and reducing agent. बिल्कुल पैराफिन नेम इसलिए होता है एल्केन का क्योंकि वो जनरली किसी भी रिएजेंट को रिस्पॉन्ड नहीं करता है, तो अ, अम्ल क्षार ऑक्सीकारक अपचायक के प्रति एल्केन सामान्यतः निष्क्रिय होते हैं, ठीक बोल रहा है। Wurtz reaction is used for preparation of higher alkane containing even number of carbon atom. Wurtz अभिक्रिया का उपयोग सम कार्बन संख्या वाली उच्चतर एल्केन बनाने में किया जाता है, ठीक स्टेटमेंट है बेटा। वुर्ट्ज रिएक्शन एक्चुअल में एल्काइल हैलाइड की सोडियम मेटल की प्रेजेंस में होने वाली एक कपलिंग रिएक्शन है, आर आर का कपल बनता है, और इस रिएक्शन को और अच्छे रिजल्ट लेने के लिए अपने को हैलाइड एक ही वैरायटी का लेना होता है। एक वैरायटी के दोनों लोगे तो अब इसमें कार्बन आप इवन ले लो तो इवन इवन सम करोगे तो इवन ही आएगा, ओड ओड का भी सम करोगे तो इवन आएगा। तो even carbon containing alkane formation के लिए Best है, तो ये स्टेटमेंट भी राइट है। तो वैसे अपने को क्लियर क्लियर ऊपर वाला सेकंड दिखाई दे ही गया था, बाकी तो अपन ने एक्सप्लेन कर लिया। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, which have maximum melting point. देखो बेटा ये फैक्ट का क्वेश्चन है, हाइड्रोकार्बन एनसीईआरटी, आप देखिए उसमें मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट की एक टेबल मिलेगी, उसमें एक मॉलिक्यूल है नियोपेंटेन, मेल्टिंग पॉइंट की सीरीज देखना, उसमें नियोपेंटेन का जो डाटा है वो आइकोसेन से भी बेटर है, मतलब 20 कार्बन का एक एल्केन ले लो उससे भी बेटर मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है, नियोपेंटेन का। और 10 कार्बन वाले से भी बेटर, 10 और 20 में कंपैरिजन आ जाए या ओवरऑल मेथेन टू आइकोसेन अगर कंपैरिजन आ जाए तो उसमें टॉपर होता है नियोपेंटेन। फैक्ट है, डाटा दिया हुआ एनसीईआरटी में, तो ये आप चेक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर जो रहेगा थर्ड। वैसे इसको, अ, किसी वैसे कंसेप्ट से नहीं करना है, सीधा फैक्ट है, एनसीईआरटी में डाटा दिए हुए हैं।
नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पे अल्कोहल गिवन है, एल्यूमिनियम से रिएक्ट करवा रहा है, तो यप देखोगे तो एसिडिक बिहेवियर ऑफ अल्कोहल में मिलेगा। Al के लिए आप जानते हो Al plus three form में रहता है, अगर ये एसिड है तो एसिड है तो इसका मतलब H plus लूज करेगा। Al plus three बनने में जो इलेक्ट्रॉन जाएंगे वो H plus के जा, पास जाके हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेंगे। तो ये जो नेगेटिव आयन है टर्शरी ब्यूटॉक्साइड, ये एल्यूमिनियम के साथ सेटल होगा। तो क्या ये कॉम्बिनेशन सही है, ये वाला सही है या ये वाला, ये वाला? तो मुझे राइट लग रहा है सेकंड वाला, क्योंकि Al पे थ्री चार्ज है, इसलिए आपको नेगेटिव आयन जो टर्शरी ब्यूटॉक्सी आयन है वो कितने लेने होंगे, थ्री। तो एल्यूमिनियम टर्शरी ब्यूटॉक्साइड, तो यहाँ पे थ्रायस आना, बस यही अपने को कंफर्म करना था एल्यूमिनियम के चार्ज के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा बेटा सेकंड रहेगा। चलिए, in Reimer Tiemann reaction molecular weight of phenol increased by, देखो बेटा राइमन टीमान रिएक्शन फेमस रिएक्शन है, जानते हैं अपन लोग। फिनॉल को अगर आप क्लोरोफॉर्म के साथ बेस की प्रेजेंस में रिएक्ट कराते हो तो फिनॉल की ऑर्थोलोकेशन पे फॉर्माइलेशन होता है, ये रिएक्शन आता है, इसको कहते हैं हम मेजर प्रोडक्ट ये बनता है ऑर्थोसैलिसिल्डिहाइड। तो इस रिएक्शन में हुआ क्या है, यहाँ पे एक H लूज हुआ है और CHO की एंट्री हुई। तो यहाँ पे वो जानना चाह रहा है कि जब आपने राइमन टीमान रिएक्शन कराई तो अणुभार में फिनॉल से कितना बढ़ेगा, फिनॉल का जो है उसमें एक्स्ट्रा क्या बढ़ा है, एक्स्ट्रा बेटा C और O बढ़ा है, H तो वही वाला है भाई, आपने H वहां से रिमूव किया, CHO लगाया, तो ओवरऑल आप कार्बन और ऑक्सीजन का मास देख लो, ये इंप्रूव हुआ है। कार्बन का कितना होता है ट्वेल्व, ऑक्सीजन का कितना है सिक्सटीन, तो यहाँ पे सम करोगे तो कितना आएगा ट्वेंटी एट। बस यहाँ कई बार हम इसका शॉर्टकट मार देते हैं, CHO देख लेते हैं, CHO देख लोगे तो ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। तो ये पास पास में जो दोनों दिए हुए हैं ये कंफ्यूजन वाला है, फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए इसके बाद वन सेवेंटी नंबर क्वेश्चन में क्या है, बेंजीन और प्रोपीन की रिएक्शन दी हुई है एसिडिक मीडियम, फेमस रिएक्शन है, रिएक्शन का नेम है फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। यहाँ पे ये वाला बॉन्ड ओपन होगा टू डिग्री कैटायन बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे ये H पॉजिटिव इस कार्बन पे अटैक करेगा, तो ऐसे वाला एक इलेक्ट्रोफाइल फॉर्म होगा जिसका काम क्या होगा, बेंजीन के H प्लस को उड़ाना, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। बेंजीन और ये दोनों रिएक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये आपके पास एक प्रोडक्ट बनेगा जिसको हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल बेंजीन, या जिसको क्यूमीन भी कहा जाता है, फेमस नेम क्यूमीन भी है। और क्यूमीन से आगे आपसे पूछना क्या चाह रहा है, फाइनली यहाँ पे लास्ट में अपन कहें तो सी डी बनेगा, और ये आपसे सिर्फ बी पूछना चाह रहा है, लास्ट जाना ही नहीं चाह रहा, मतलब अपने को रिएक्शन यहां तक जाननी। अब आप इसको रिएक्शन करा रहे हो O2 से, तो O2 से रिएक्शन कराओगे तो एक फेमस रिएक्शन है क्यूमीन फिनॉल।
तो ये जो क्यूमीन है, क्यूमीन का ये बेंजिलिक कार्बन और बेंजिलिक एच जो है, इसमें आकर के ये जो ऑक्सीजन है ये इस तरह इंसर्ट हो जाती है, क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड बन जाता है। उसके बाद ये आप उसे हाइड्रोलाइज करोगे तो फिनॉल और एसीटोन में ब्रेक होगा। वो नहीं जानना चाहता हूं, आपसे भी जानना चाह रहा है। फिनॉल बनेगा, बेंजीन बनेगा, क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड बनेगा। क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड, इस मटेरियल को क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड कहते हैं। कई बार एग्जाम में आया हुआ है, तो अच्छा क्वेश्चन है। तो यहां आपका आंसर जो रहेगा वो कौन सा, थर्ड। चलिए, फेनिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड को हाफ O2 से रिएक्ट कराएं, मतलब O से, तो वो जो O है वो यहाँ फेनिल और Mg के बीच इंसर्ट हो जाएगा। क्या बनेगा, यहां होगा C six H five, C six H five O M G B R. ये O इंसर्टेशन के बाद होगा। यहां पे बन गया E। उस ए प्रोडक्ट को आप क्या करा रहे हो, डाइल्यूट H2SO4 से रिएक्ट, मतलब आप उसे हाइड्रोलाइज करा रहे हो। MgBr OH यहां से रिमूव हो जाएगा और यहां पे बनेगा C six H five O और H, जिसको आप फिनॉल कहते हैं। और फिनॉल में अगर आपने जिंक डाला, जिंक डालने पे क्या होगा, यहां पे ये जिंक जो है वो इस O को लेके बना देता है ZnO, बोले तो इसका रिडक्शन हो जाएगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, C six H five H, या अपन कहें सी सिक्स एच सिक्स भी कह सकते हो, जिसको आप यहां पे देख पा रहे हैं, यही है सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन। तो आंसर जो रहेगा वो कौन सा, सेकंड, क्योंकि वो आपसे लास्ट फाइनल प्रोडक्ट जानना चाह रहा था, C. Next, which amine can not be prepared, can not be prepared by Gabriel phthalimide reaction. देखो साहब, गैब्रियल थैलेमाइड का कंसेप्ट क्या है, यहां पे अपन कहें ये होता है एन एल्काइल, या ये, ये जो मॉलिक्यूल अपन देख रहे हैं इसको कहते हैं थैलीमाइड, और रिएक्शन होती है गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन। इससे कौन नहीं बना सकते, तीन मॉलिक्यूल दिए हुए हैं, अपने को बताना है कौन सा इससे नहीं बन पाता। तो इसमें अपन करते क्या है, इसको किसी एक बेस से रिएक्ट कराते हैं, बेस जाके इस एसिडिक एच को रिमूव करता है, रिमूव करके इसको न्यूक्लियोफाइल में कन्वर्ट करता है, मतलब एक बेटर वाला नेगेटिव वाला न्यूक्लियोफाइल बनाता है, और वो न्यूक्लियोफाइल किसी आर एक्स, आर एक्स पे जाके अटैक करता है। अटैक करने पे यहाँ पे प्रोडक्ट बन जाता है ये वाला एन एल्काइल थैलीमाइड, और उसे जब हम हाइड्रोलाइज कराते हैं तो हाइड्रोलाइज कराने पे ये यहां से कटिंग होके ये हाइड्रोलाइज कुछ इस पैटर्न से होगा और प्रोडक्ट बनेगा, और वो product in general NH2 group containing होगा। इसका मतलब सेकंड वाला ये जो ऑप्शन है 2 डिग्री वाला, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, आप NH2 containing amine बना सकते हो। अब बात रह गई इन दोनों की कि इन दोनों में से, क्योंकि उसने कहा कौन सा अमाइन नहीं बना पाओगे, तो एक तो कंफर्म हो गया कि यहां पे अपन जो सेकंड वाला मॉलिक्यूल है वो नहीं बना सकते। अब सेकंड वाला नहीं बना सकते तो यहाँ पे इसने फोर्थ ऑप्शन दिया, फर्स्ट और सेकंड दोनों को नहीं बना पाएंगे। तो देखना ये है कि आंसर अपने को फोर्थ देना है या थर्ड देना है। तो देखो यहाँ पे सेकंड तो कंफर्म है नहीं बनेगा, क्योंकि वो आपने यहाँ पे पूरा थीम देख लिया कि जो आर एक्स लोगे और यहाँ से जब एमाइन बनेगी तो एमाइन कौन सी बनेगी, एन एच टू वाली, यहाँ पे एच एच आएगा, आर एन एच टू का फॉर्मेशन होना है। अब बात आती है अगर अपन इसकी बात करें ये बना है तो इसका मतलब मुझे यहाँ पे आर एक्स की जगह क्या लेना होगा, विनाइल हैलाइड। ये विनाइल होगा, उस विनाइल are की जगह विनाइल होगा, उसे एच मिल जाएगा। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम ये आएगी कि यहाँ पे डबल बॉन्ड करेक्टर है, डबल बॉन्ड करेक्टर में ये वाला मॉलिक्यूल जो है वो रिएक्शन ही नहीं शो करेगा। ये जो रिएक्शन अपन करा रहे हैं, ये पोटेशियम थैलीमाइड की जो अटैक करा रहे हैं वो एक्चुअल में एक एस एन टू रिएक्शन है। तो यहाँ आर क्राउडेड नहीं होना चाहिए, क्राउडेड के साथ साथ आर एक्स वो होना चाहिए जो एन एस आर के लिए फेवरेबल हो, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए। तो ये तो फेवरेबल ही नहीं है। जब ये फेवर ही नहीं कर रहा तो प्रोडक्ट कैसे बनाएगा, इसका मतलब फर्स्ट भी नहीं बन सकता, दोनों नहीं बनेंगे। जानना भी वो यही चाहता है कौन नहीं बनेगा, वन भी नहीं बनेगा, टू भी नहीं बनेगा, इसलिए आंसर जो रहेगा वो कौन सा, फोर्थ। तो थर्ड वाले में क्या है, थर्ड वाले का मतलब आपके पास ये वाला हैलाइड था, एस एन टू में बिल्कुल परफेक्ट होता है बेंजिल हैलाइड, इसको आप यहां से कट करके यहां पे रिएक्ट कराते, आर एक्स में यहाँ पे कौन सा ग्रुप होता है, बेंजिल, बिल्कुल आराम से यहाँ पे क्या बन जाता है, बेंजिल अमाइन थर्ड बन सकता है। लेकिन हमने को क्वेश्चन समझना है, कंसेप्ट और क्वेश्चन दोनों ही ठीक है भाई। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे आपको दिया एक रिएक्शन दे रखी है बेंजीन रिंग पे, ये एथिल और प्रोपाइल ग्रुप दिए हुए हैं, K M N O four acidic medium में दिया हुआ है और एक ए प्रोडक्ट बना रहा है। तो देखो एक ऑक्सीडेशन का कंसेप्ट आपको मालूम है, बेंजिलिक एच कंटेनिंग कोई कार्बन चेन, बेंजिलिक एच जिस पे प्रेजेंट हो उस कार्बन चेन की लेंथ का कोई इंपैक्ट नहीं आता। के एम एन ओ फोर डालने पे ये जो ग्रुप है ये एथिल और प्रोपिल कन्वर्ट होंगे किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट बनेगा इसको अपन क्या कहेंगे, थैलिक एसिड। ये थैलिक एसिड को जब आप अमोनिया से स्ट्रॉन्ग हीट करोगे तो भाई यहाँ पे पहले तो क्या होगा, अमोनिया इंटरेक्शन होगी नॉर्मल हीट की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे ये वाली एक एन एस आर होगी, यहाँ अपन कहें तो H O H water remove होगा और यहाँ जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट होगा ये जिसको अपन कहते हैं थैलेमाइड। और इस पे स्ट्रॉन्ग हीट, इसने कहा है स्ट्रॉन्ग हीट, आप एनसीईआरटी में देखें बिल्कुल ऐसी वर्डिंग दी हुई है, स्ट्रॉन्ग हीट करते हो तो ये वाला ग्रुप इस पे अटैक करके यहां से एक अमोनिया और लूज कर देता है और फाइनली जो प्रोडक्ट बनता है वो ऐसे वाला, बोले तो ये, ये एनएच यहाँ मिड में आकर के ये जो प्रोडक्ट बनाएगा थैलीमाइड, जिसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी, जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन में आपने जो देखा, जहां से आप गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन स्टार्ट करते हो वहां तक आपको ये प्रोडक्ट देता है, ये रहा वन। तो यहां अपन कहें तो नंबर वन ऑप्शन इसमें बिल्कुल परफेक्ट है, बाकी रॉन्ग है।
नेक्स्ट देखें इसके बाद acetaldehyde and acetone can be distinguished by, तो भाई एसिटल्डिहाइड एसीटोन दोनों को डिफरेंशिएट करना चाहते हो आप, दोनों को विभेदित करना चाहते हो तो कौन सा रिएजेंट काम आएगा? सबसे पहले two four D N P, two four D N P Brandey reagent है जो एल्डिहाइड कीटोन दोनों से सिमिलर रिएक्शन शो करता है, हालांकि क्रिस्टलाइन सॉलिड बनता है पर दोनों से रिएक्ट करेगा तो डिफरेंशिएट कैसे करोगे, ये ऑप्शन नहीं है। ये है आयोडोफॉर्म रिएक्शन। आयोडोफॉर्म में भी अपन कहें तो एल्डिहाइड अगर अल्फा मिथाइल कंटेनिंग है, कीटोन अगर अल्फा मिथाइल कंटेनिंग है तो आयोडोफॉर्म का येलो पीपीटी भी दोनों में बनेगा, इसका मतलब डिफरेंशिएट नहीं कर पाया। सोडियम बाइसल्फाइट के साथ व्हाइट पीपीटी बनाने की रिएक्शन होती है, लेकिन सोडियम बाइसल्फाइट सभी एल्डिहाइड से भी रिएक्ट करता है और मेथिल कीटोन से भी रिएक्ट करता है, व्हाइट पीपीटी दोनों से बनाएगा, डिफरेंशिएट कैसे करेगा। ये दिया हुआ है आपको टोलेन रिएजेंट, और टोलेन जो होता है वो बिल्कुल एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करके सिल्वर मिरर बनाएगा, कीटोन के लिए वो काम नहीं करेगा। तो आपका जो आंसर फाइनल रहेगा वो कौन सा, फोर्थ। ठीक है।
Which of the following presentation of orbitals violating the Pauli's है ना प्रिंसिपल। स्टूडेंट पाउली प्रिंसिपल क्या होता है कि एक ऑर्बिटल के अंदर मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, वो भी अपोजिट स्पिन के साथ। तो एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दे रखे हैं सेम स्पिन के साथ में, तो यहाँ वायलेशन हो रहा है। तो आंसर इसमें कौन सा हो गया, fourth. Which of the following is not a correct set. तो अपन जानते हैं स्टूडेंट, अगर n का मान आपको अगर दे रखा है तो L का मान कितना होता है, zero to n minus one, और m के मान होते हैं minus L to zero to plus L. तो स्टूडेंट टू है, है ना, थ्री है तो L का मान टू पॉसिबल है, और फिर m के मान माइनस टू से माइनस प्लस टू तक यहाँ पर पॉसिबल होंगे, तो ये भी पॉसिबल होगा। और आपको पता है किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन के लिए ये भी पॉसिबल है, तो ये तो करेक्ट है। N बराबर चार है तो L के मान जो है वो अप टू थ्री होगा और थ्री होगा। अब L बराबर टू आपको अगर दे रखा है तो इस पर्टिकुलर सबसेल के लिए आपको पता है, है ना, इस पर्टिकुलर सबसेल के लिए m के मान माइनस टू से प्लस टू तक होंगे, लेकिन यहाँ पर तीन दे रखा है तो ये क्या हो गया, गलत। तो not correct आपको पूछा है तो ये आपका क्या हो गया यहाँ पर आंसर। ठीक है, तो बात समझ में आ गई होगी। L का मान अगर आपको टू दे रखा है तो m के मान जो है वो, L का मान अगर आपको टू दे रखा है तो m के मान होंगे माइनस एल से प्लस एल तक, जीरो को इंक्लूड करते हुए। तो L का मान दो दे रखा है तो m का मान जो है वो माइनस दो से प्लस दो तक होगा, तीन यहाँ पर पॉसिबल नहीं होगा। तो आंसर कौन सा होगा, ये वाला। बाकी भी चेक कर लो, n बराबर टू दे रखा है तो L बराबर जीरो पॉसिबल भी है, तो m बराबर जीरो ही होगा। N बराबर तीन दे रखा है तो L बराबर वन पॉसिबल है और m का मान जो है माइनस वन से प्लस वन तक होगा, जीरो को इंक्लूड करते हुए सही दे रखा है।
एक ही एक क्वेश्चन अपने को दे रखा है student, two solid X and Y decompose thermally on heating in different reaction chamber. तो दो रिएक्शन डिफरेंट हो रही है, ठीक है। If the final pressure of both system are equal then what will be the ratio of their equilibrium constant Kp1 और Kp2। तो देखो स्टूडेंट, इस वाले क्वेश्चन के अंदर Kp का जो फॉर्मूला होगा, तो देखो अक्स अपने को मिल रहा है A plus B plus C, ये तो सॉलिड है, तो यहाँ जो प्रेशर होगा इस पर्टिकुलर इक्विलिब्रियम पर, वो प्रेशर इस वाले इक्विलिब्रियम में आने वाले प्रेशर के बराबर होगा। तो मान लेते हैं कि इस इक्विलिब्रियम के अंदर जो फाइनल प्रेशर है इक्विलिब्रियम पॉइंट पर P है, तो ऑब्वियस बात है कि यहाँ पर मोल सेम है, तो P by three, P by three यहाँ पर क्या होंगे, तो टोटल प्रेशर अपने पास अपन ने P मान रखा है तो वो आ भी जाएगा। और ये वाली जो रिएक्शन दे रखी है स्टूडेंट अपने को, Y जो सॉलिड है वो अपने को दे रहा है थ्री डी, यहाँ पर भी जो प्रेशर है वो टोटल अपन ने P मानना है, तो एक ही रिएक्टेंट है तो अपन ने P मान लिया, दोनों का प्रेशर बराबर शो कर दिया अपन ने। यहाँ पर D का खुद का प्रेशर टोटल P होगा और यहाँ पर ये तीन आपको प्रोडक्ट दे रखे हैं, तीनों का मिलाकर P होगा, दोनों का बराबर अपन देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ केपी का फॉर्मूला स्टूडेंट क्या होगा, केपी वन क्या होगा, P by three, P by three और P by three. और केपी टू का फॉर्मूला क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पर P जो प्रेशर है उस पर अपन क्या लगाएंगे, क्यूब। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप लिख सकते हो P की पावर क्यूब अपॉन 27 और नीचे यहाँ पर अपने पास P cube, तो इनका रेशियो करेंगे तो स्टूडेंट P cube से P cube क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा वन बाई ट्वेंटी सेवन, तो answer will be fourth. The pH of saturated solution of MgOH का होल ट्वाइस is twelve आपको दे रखा है, the value of KSP। तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन के लिए आपको दे रखा है वैल्यू। तो देखो स्टूडेंट्स MgOH का होल ट्वाइस आपको दे रखा है और ये टूटेगा इसके अंदर Mg plus two two O H minus. तो यहाँ पर सॉल्युबिलिटी अपन मान लेते हैं S है, तो यहाँ पर कितनी होगी टू एस। अब आपको एक इंफॉर्मेशन स्टूडेंट दे रखी है कि pH का मान जो है वो कितना है ट्वेल्व, तो POH का मान कितना होगा स्टूडेंट टू, तो कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस कितना होगा ten S to power minus two. और concentration of OH, OH minus upon two S से बता रहे हैं तो टू एस बराबर कितना हो गया स्टूडेंट अपने पास ten S to power minus two, तो एस बराबर कितना आ जाएगा अपने पास five into ten S to power minus three. तो S का मान अगर अपने पास आ गया है तो स्टूडेंट ये ए बी टू टाइप का एक प्रकार से सॉल्ट है, तो के एस पी का फॉर्मूला क्या होगा यहाँ पर फोर एस क्यूब। तो यहाँ पर फोर एस का मान अपने पास कितना है five into ten S to power minus three, तो इसका अपन क्यूब कर देंगे तो ये वन ट्वेंटी फाइव हो गया।
into ten to power minus nine. इसको सोल्व करने पर आ जाएगा अपने पास five into ten to power minus seven, तो answer will be four. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। Which of the following regarded as molecular solid. तो स्टूडेंट सिलिकॉन कार्बाइड जो है वो तो एक प्रकार से कोवलेंट सॉलिड होता है, कोवलेंट सॉलिड होता है, ह्यूज मॉलिक्यूल होता है, नेटवर्क सॉलिड होता है, क्योंकि इसके अंदर एंटिटी जो है वो एटम होगी जो कि कोवलेंट बॉन्ड से बंधी हुई होगी। इसमें सिलिकॉन चार कार्बन से जुड़ा होगा और कार्बन जो है वो सिलिकॉन से इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है। एल्यूमिनियम नाइट्राइड भी कोवलेंट सॉलिड होगा, डायमंड भी एक प्रकार से क्या होगा, कोवलेंट सॉलिड होगा। और I2 जो है, I2 I2 के बीच में यहाँ पर है ना कौन सा फोर्स होगा, वांडरवाल फोर्स होगा, ठीक है ना। तो एंटिटी क्या होगी अपनी, इसमें मॉलिक्यूल और मॉलिक्यूल के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कौन सा होगा, वीक वांडरवाल मॉलिक्यूलर फोर्स होगा। तो ये टाइप ऑफ सॉलिड कौन सा होगा, मॉलिक्यूलर सॉलिड। एक आपको रिएक्शन दे रखी है student, two A gives B plus three C, ठीक है, और आपको कुछ इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है और इनमें आपको रिलेशन बताना है, ठीक है। तो देखो ये जो रिएक्शन दे रखी है स्टूडेंट अपने को, two A gives B plus three C, तो यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन के लिए अपन फॉर्मूला लिख लेते हैं, minus one by two delta A by delta T बराबर कर देंगे अपन, है ना, delta B by delta T के बराबर कर देंगे अपन one by three delta C by delta T. Minus delta A by delta T को के वन लिखा हुआ है तो के वन बाई टू हो गया। Delta B delta delta B by delta T को क्या लिखा हुआ है, के टू, और delta C by delta T को के थ्री लिखा हुआ है, तो अपन डिवाइड कर देंगे थ्री से, सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेंगे अपन, तो थ्री के वन बराबर के टू बराबर टू के थ्री। तो यहाँ पर सिक्स से अपने मल्टीप्लाई किया है तो आपके पास यहाँ पर आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट, फॉर द रिएक्शन, एक रिएक्शन आपको दे रखी है, मैकेनिज्म आपको इसके स्टेप्स आपको दे रखे हैं। तो अपन जैसा कि जानते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो स्लो स्टेप पर डिपेंड करती है, ठीक है ना। तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो स्लो स्टेप पर डिपेंड करेगी, तो यहाँ पर क्या फॉर्मूला बन जाएगा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के पदों में अपन रेट लो लिख देते हैं, तो आंसर ये होगा अपना, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, third. What are the signs of the entropy change, positive और नेगेटिव इन द फॉलोइंग। तो लिक्विड क्रिस्टलाइज इनटू सॉलिड, तो लिक्विड जब सॉलिड के अंदर जाता है तो इरेगुलरिटी डिक्रीज होती है, तो एंट्रोपी एक प्रकार से डिक्रीज होगी। Temperature of a crystalline solid is raised from zero kelvin to one one five, तो टेम्परेचर बढ़ाने पर तो एंट्रोपी बढ़ती है स्टूडेंट, तो यहाँ पर क्या आएगा, प्लस।
ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन है स्टूडेंट, डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हमेशा एंट्रोपी बढ़ती है, तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, प्लस। यहाँ पर बॉन्ड ब्रेक होकर नंबर ऑफ गैसियस एटम यहाँ पर गैसियस पार्टिकल्स बढ़ रहे हैं, डेल्टा एन जी यहाँ पर पॉजिटिव है तो यहाँ पर एंट्रोपी बढ़ेगी, तो माइनस प्लस प्लस प्लस, तो आंसर आपका कौन सा होगा, first. A compound is formed by two element Y and Z. Uh, Z form CCP, तो यहाँ पर मान लेते हैं कि ये क्रिस्टल फॉर्मेशन कर रहा है तो इसके पार्टिकल्स मान लेते हैं N। तो आप ये बताओ इसमें टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितनी होगी, two N, but two N void है उसका वन बाई थ्री पार्ट जो है वो ऑक्यूपाई कर रहा है एटम Y। तो यहाँ पर रेशियो क्या आ जाएगा, two by three ratio one, या फिर इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो टू रेशियो थ्री, मतलब Y तो कितना है टू और Z कितना है थ्री। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या आ जाएगा, Y two Z three, answer कौन सा होगा, first. The amount of heat released when 20 ml of 0.5 m NaOH is mixed with 100 ml of 0.1 m HCl is kilojoule. The heat of neutralization kilojoule per mole. तो स्टूडेंट आपको रिएक्शन दे रखी है इसके अंदर NaOH और HCl। तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट पता है कि इसमें NaCl plus water बनेगा। तो हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन की डेफिनेशन क्या होती है, जब कोई एक ग्राम इक्विवेलेंट एसिड जो है वो बेस से कंप्लीटली न्यूट्रलाइज होता है तो जो हीट निकलती है उसको अपन क्या बोलते हैं, डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन। तो यहाँ पर स्टूडेंट एक ग्राम इक्विवेलेंट एसिड अगर न्यूट्रलाइज हो रहा है बेस से तो अपन कह सकते हैं वही डेल्टा एच क्या कहलाएगा, डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन। तो यहाँ पर आपको दे रखा है NaCl, NaOH के बारे में आपको दे रखा है 20 ml और आपको दे रखा है 0.5 m, और HCl के बारे में आपको दे रखा है 0.1 m into hundred M L. अपन जानते हैं स्टूडेंट कि मोलैरिटी बराबर होता है नॉर्मेलिटी अपॉन वॉल्यूम, तो नॉर्मेलिटी बराबर हो गया m इंटू मोल्स बराबर हो गया m इंटू we. और आपको पता है कि अपन अगर मोल को वैलेंसी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो अपने पास क्या आ जाता है, ग्राम इक्विवेलेंट। तो वैलेंसी फैक्टर तो वन है यहाँ पर NaOH और HCl दोनों का, तो आप जानते हो कि यहाँ पर इनके मोल ही एक प्रकार से ग्राम इक्विवेलेंट के बराबर होंगे। तो यहाँ पर ग्राम इक्विवेलेंट और मोल जो है वो बराबर होंगे। तो यहाँ पर आपको कितना मिलेगा बोलो स्टूडेंट, यहाँ पर 10 मिलीग्राम है ना, मिली मोल या मिलीग्राम इक्विवेलेंट यहाँ पर आ रहा है, और यहाँ पर अपन 10 मिलीग्राम इक्विवेलेंट ही यहाँ पर आ रहा है। मिलीग्राम इक्विवेलेंट बोलो या मोल बोलो एक ही बात है, क्योंकि वैलेंसी फैक्टर कितना है 1। तो अपन ये कह सकते हैं कि ओवरऑल 10 मिलीग्राम इक्विवेलेंट बेस जो है वो 10 मिलीग्राम इक्विवेलेंट एसिड से न्यूट्रलाइज हो रहा है। तो इसका मतलब हो गया ten to power minus two gram equivalent जो है वो न्यूट्रलाइज हो रहा है, तब एनर्जी कितनी निकल रही है, अक्स किलो जूल। तो एक ग्राम इक्विवेलेंट अगर न्यूट्रलाइज होगा ठीक है ना। तो यहाँ पर कितना हो जाए, x by ten S two power minus two, यानी हंड्रेड अक्स हो जाएगा। और न्यूट्रलाइजेशन में हमेशा एनर्जी रिलीज होती है, तो यहाँ पर क्या आएगा, माइनस हंड्रेड अक्स। तो स्टूडेंट इसमें आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट। तो इसमें डेफिनेशन पर Best क्वेश्चन है ये कि एक ग्राम इक्विवेलेंट एसिड एक ग्राम इक्विवेलेंट बेस से अगर न्यूट्रलाइज हो रहा है कंप्लीटली, तो जो हीट निकलती है उसी को अपन क्या बोलते हैं, डेल्टा एस न्यूट्रलाइजेशन। तो जो इन्फॉर्मेशन अपने को दे रखी थी उससे समझ में आया अपने को कि 0.01 ग्राम इक्विवेलेंट न्यूट्रलाइज हो रहा है तब एनर्जी इतनी रिलीज हो रही है, तो एक ग्राम इक्विवेलेंट पर जितनी रिलीज होगी उसी को अपन क्या बोलेंगे, बोलो डेल्टा एस न्यूट्रलाइजेशन। एक क्वेश्चन आपको दे रखा है on the basis of given thermochemical equation which is correct relation. तो स्टूडेंट ये वाली जो इक्वेशन है, अगर अपन इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दें तो CO से CO cancel out हो जाएगा, हाफ O2 half O2 मिलकर एक O2 बन जाएगा, और कार्बन प्लस है ना, कार्बन प्लस O2 बराबर CO2 ऊपर वाली रिएक्शन ही आ जाएगी। मतलब फर्स्ट वाली जो रिएक्शन है वो सेकंड और थर्ड को जोड़ने पर आपको मिल जाएगी। इसका मतलब डेल्टा एच वन जो है, जिसको अक्स से लिखा हुआ है एक्चुअली, ठीक है ना, अक्स जो है वो y plus Z के बराबर होगी। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, थर्ड। तो सेक्शन बी के अंदर अपन बात करते हैं स्टूडेंट्स, इसमें आपको पूछा the correct order of increasing CO bond length, bond strength. तो CO bond आपको पता है स्टूडेंट, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ेगी। तो अपने को पता है स्टूडेंट इसके अंदर एक तो CO बोल रखा है, तो इसका तो आपको पता है कि स्टूडेंट बॉन्ड ऑर्डर कितना है, थ्री। एक इसमें CO2 की बात कर रखी है, तो स्टूडेंट यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आ रहा है, दो। एक कार्बोनेट के बारे में बात कर रखी है स्टूडेंट अपने को, तो यहाँ पर आपको पता है कि रेजोनेंस होगा, तो यहाँ पर फोर बाई थ्री। तो कुल मिलाकर बात यह है कि CO का बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा आ रहा है अपने पास, तो ये एक ही ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो आंसर कौन सा हो गया, second. The bond angle of S three O plus N S three S two and N S two minus. तो ऐसे क्वेश्चंस में स्टूडेंट जनरली अपन क्या देखते हैं कि अगर sp की तुलना में sp2 दे रखा है, sp3 दे रखा है, तो बॉन्ड एंगल घटेगा। लेकिन अगर अलग अलग आपको एग्जाम्पल दे रखे हैं, ठीक है, उसके अंदर अगर लोन पेयर मान लो, सपोज करो इसके अंदर जीरो है, लोन पेयर एक है, लोन पेयर अगर दो है, तो लोन पेयर का नंबर बढ़ने से बॉन्ड एंगल जो है वो घटता है, ठीक है। तो यहाँ जो आपको स्पीसीज आपको दे रखी है चारों, इन चारों के अंदर हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। जैसे अगर अपन बात करें एस थ्री ओ प्लस की, तो एस थ्री ओ प्लस की अगर अपन बात करें तो एस पी थ्री है, वन लोन पेयर वाला केस हो गया। एन एच थ्री की अगर अपन बात करें तो इसके अंदर भी स्टूडेंट एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, लोन पेयर इसके अंदर एक है। एस टू ओ की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो यहाँ पर दो लोन पेयर है, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है, लोन पेयर कितना है दो। और एन एच टू माइनस की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो यहाँ पर आपके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसने ले रखा है, तो हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होगा और लोन पेयर कितना होगा दो। तो लोन पेयर का नंबर जिसमें ज्यादा है उसका बॉन्ड एंगल कम होगा, तो इन दोनों स्पीसीज का बॉन्ड एंगल इन दोनों से तो क्या होगा, ज्यादा होगा। अब यहाँ अपन कह रहे हैं कि स्टूडेंट सेंट्रल एटम की ई एन नाइट्रोजन की तुलना में ऑक्सीजन की ज्यादा है, तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन थोड़ा सेंट्रल एटम के पास में होंगे, तो यहाँ पर bond pair bond pair repulsion इसकी तुलना में ज्यादा होगा, तो इन दोनों में बॉन्ड एंगल इसका ज्यादा होगा। अगेन यहाँ पर अपन कह रहे हैं कि जो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है वो सेंट्रल एटम के पास में होंगे ऑक्सीजन, इस एस थ्री ओ प्लस की बात करें तो क्योंकि ई एन नाइट्रोजन की तुलना में ऑक्सीजन की ज्यादा है तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ सेंट्रल एटम के पास होंगे और यहाँ थोड़े दूर होंगे, तो यहाँ रिपल्सन ज्यादा है तो बॉन्ड एंगल ये ज्यादा होगा। तो S three O plus N S three S two ये फर्स्ट ऑप्शन आपका चला जाएगा। Which of the following not optically active, तो सी ओ ई एन का होल थ्राइस आपको पता है स्टूडेंट, इसके अंदर अगर अपन बात करें आपको पता है इथाइलिन डाइएमीन है, तो ये तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा। ये वाला केस भी बिल्कुल ऐसा ही केस है, ठीक है, इसमें भी क्रोमियम प्लस थ्री है और इसके अंदर OX ऑक्सिलेटो की बात करें तो ऑक्सीजन डोनर एटम है, है ना। तो ये जनरल केस हो गया अपने पास, दोनों केस में एम ए का होल थ्राइस वाला केस है इन दोनों के अंदर। इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर तो नहीं बनते हैं बट ये ऑप्टिकली एक्टिव होता है ये, क्योंकि इसमें कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री आपको नहीं मिल रही है। तो ये एक्टिव हो गया और ये दूसरे वाला भी एक्टिव हो गया। ये आपको एक कोई फॉर्मूला दे रखा है, इसको अपन चेक कर लेते हैं। इसके अंदर आपको सिस के बारे में बोल रखा है, तो स्टूडेंट इसके अंदर सिस बोल रखा है तो Cl को अपन 90 डिग्री पर अपन रखेंगे और ये इथाइलिन डाइअमीन आपके पास यहाँ है, तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री जो है वो एब्सेंट है, तो ये एक्टिव होगा। लेकिन अपन ये वाला केस की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर स्टूडेंट अपने पास ये ट्रांस बोल रखा है, तो इसके अंदर स्टूडेंट प्लेन ऑफ सिमेट्री है, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा।
और आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? 4। Which is correct order. तो स्टूडेंट इसके अंदर अपने को दे रखा है हाइड्राइड्स दे रखा है, यहाँ पर ये कॉमा लगा हुआ है तो ये रेगुलर ऑर्डर है। तो आप जानते हो student H F, H C L, H B R, H I की अगर अपन बात करें तो नीचे जाने पर बॉन्ड एनर्जी जो है वो घटेगी, उससे एसिडिक नेचर जो है वो बढ़ेगा, और बढ़ रहा है तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है। और थर्मल स्टेबिलिटी नीचे जाने पर आप जानते हो स्टूडेंट घटेगी, रिड्यूसिंग नेचर जो है वो बढ़ेगा, तो बढ़ रहा है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। बॉन्ड एनर्जी की अगर अपन बात करें student F F, C L, C L, B R, B R और आई आई, तो आप जानते हो कि यहाँ पर lone pair lone pair repulsion होगा और lone pair lone pair repulsion के कारण बॉन्ड एनर्जी यहाँ पर इसका ऑर्डर आता है, तो ये गलत दे रखा है। तो अपने को करेक्ट पूछे हैं तो अभी तो ये तो करेक्ट आ गया, ये इनकरेक्ट आ रहा है। और आप जानते हो स्टूडेंट एस करेक्टर बढ़ने पर ई एन बढ़ता है, तो ये करेक्ट, करेक्ट स्टेटमेंट है। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन से हो गए स्टूडेंट्स? ए बी और डी। तो आंसर कौन सा होगा? 4। What are the raw material used in Solvay process? तो स्टूडेंट सॉल्वे प्रोसेस जो है, सॉल्वे प्रोसेस जो है वो सोडियम कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट फॉर्मेशन का मेथड है। और इस मेथड की अगर अपन बात करें तो इसके अंदर एक रिएक्शन होती है important, H two C O three N H four O H, तो यहाँ पर अमोनियम बाइकार्बोनेट बनता है और अमोनियम बाइकार्बोनेट बाई प्रोडक्ट भी चलो मैं लिख देता हूँ। अमोनियम बाइकार्बोनेट से फिर आपको अगर सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना है तो ब्राइन सॉल्यूशन आप काम में लेते हैं, तो इसमें सोडियम बाइकार्बोनेट यहाँ पर बन जाएगा और एक अमोनियम क्लोराइड बनता है। तो अगर आपको सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना है तब तो बन चुका है ये, इसमें हाइग्रोस्कोपिक नेचर कम होती है तो इसको बिल्कुल इजीली अपन अलग कर सकते हैं। और सोडियम बाइकार्बोनेट से अगर आपको सोडियम कार्बोनेट बनाना है तो बिल्कुल थर्मल डिकम्पोजिशन कराकर अपन इसको बना सकते हैं। ये सॉल्वे प्रोसेस हो गया पूरा। तो अपने को पूछा है स्टूडेंट्स में रॉ मटेरियल, तो ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जिसमें आप ये वाला एसिड कैसे तैयार करते हो, आप सिंपल वाटर और CO2, तो CO2 को अपन exactly calcium carbonate, calcium carbonate के रूप में रॉ मटेरियल लेते हैं, जिसको गर्म करके CO2 अपन प्राप्त करते हैं, फिर इन दोनों से आप ये एसिड बनाते हो। ये वाला बेस कैसे रेडी करते हो स्टूडेंट, अमोनिया काम में लेते हो आप, जिसका वाटर के साथ में आप और NaCl काम में लेना पड़ ही रहा है अपने को स्टूडेंट, तो ये बेसिकली रॉ मटेरियल काम में लेते हैं। तो अपन कैल्शियम कार्बोनेट की जगह पर अगर CO2 भी दे रखा है तो भी ठीक है।
तो NaCl H2SO4 काम में नहीं लेते हैं, कार्बन काम में नहीं लेते हैं, NaOH काम में नहीं लेते हैं, NaCl और CO2 काम में लेते हैं, बट CO2 की जगह कैल्शियम कार्बोनेट दे रखा है, ज्यादा बेटर है। NaCl और अमोनिया तो होगा ही होगा, तो आंसर कौन सा होगा? 4।
हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, match the following structure in column 1 with their name given column 2 and select the appropriate option. Column 1 column 2 में अपन कहें तो कॉलम 1 में मॉलिक्यूल के नाम दी, कॉलम 1 में स्ट्रक्चर दी हुई है, कॉलम 2 में उनके नाम दिए हुए हैं, मैचिंग करानी है। तो देखो पूरा क्वेश्चन नहीं है, पूरा क्वेश्चन देखने के लिए आप देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट पे तीन मॉलिक्यूल हैं भाई, इनको मैच कराना है। तो यहाँ पे ये फर्स्ट मॉलिक्यूल, सेकंड मॉलिक्यूल, ये तो अपन कहें तो एक फेमस राइमन टीमान का प्रोडक्ट होता है, सैलिसिल्डिहाइड अपन जानते हैं। ये जो मॉलिक्यूल है इसको कहते हैं अपन सिनेमल्डिहाइड। और नेक्स्ट इसके बाद कहें तो आगे वाला ये है वेनिलीन। आपने अगर एनसीईआरटी देखा हो तो एनसीईआरटी में कार्बोनिल कंपाउंड के इंट्रोडक्शन में इन तीनों के बारे में और तीनों के सोर्स के बारे में दिया हुआ है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, वैसे तो एमटीआर नेम है, आपको तैयारी करने पड़ेंगे। इसमें जो आपका पहला पहला मॉलिक्यूल दिया हुआ है सिनेमल्डिहाइड, सैलिसिल्डिहाइड नहीं है, वेनिलिन नहीं है, सिनेमल्डिहाइड है। और सिनेमल्डिहाइड जो है सिनेमोन से मिलता है। देखो यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में इंफॉर्मेशन और दी है, जरूरी नहीं है आपको स्ट्रक्चर से नेम आ रहा है, नेम के अलावा उसके सोर्स पे भी जा सकता है, सोर्स से भी मैचिंग करा सकता था, तो थोड़ा इसका भी ख्याल रख लेना। तो सिनेमल्डिहाइड, सिनेमोन इसका सोर्स है। तो ये सिनेमल्डिहाइड कौन सा है, फर्स्ट वाला। ए को मैच कराना है सी से, ए को मैच कराना है थर्ड से, तो ए को मैच कराओगे थर्ड से तो एक तो ये वाली लाइन चल रही है और एक ये वाली, मतलब ये कंफर्म हो गया, अपना आंसर 1 नहीं होगा, अपना आंसर 3 भी नहीं होगा। फिर देखो इसके बाद सेकंड वाला, ये लगभग जानते हैं अपन, राइमन टीमान में बनाते हैं सैलिसिल्डिहाइड। सैलिसिल्डिहाइड फर्स्ट से मैचिंग होगी और सैलिसिल्डिहाइड जो है वो मेडोस्वीट से, मेडोस्वीट से मिल, इसका सोर्स जो है मेडोस्वीट है। तो बी की मैचिंग होगी किससे, 1 से। चलो ऑप्शन में देखें, बी की मैचिंग होगी 1 से। ये लो सब आंसर कंफर्म हो गया, आंसर जो आएगा फोर्थ आएगा। अब जो लास्ट रह गया इसका नेम वेनिलीन है, तो वेनिलीन अपन कहें तो वेनिला सेम, वेनिला बीन्स जो है, वेनिला सेम, वेनिला बीन्स जो है इनका सोर्स भी है, तो ये वेनिलीन था, तो मैचिंग होगी 2 से। तो फोर्थ में बिल्कुल ऐसा ही दिया हुआ है, सारी मैचिंग प्रॉपर किसमें है, फोर्थ ऑप्शन में। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखें, how many different type of amino acid in the following polypeptide chain. आपके सामने एक पॉलीपेप्टाइड दिया हुआ है, एमिनो एसिड एमिनो एसिड के अटैचमेंट से पॉलीपेप्टाइड बनता है, प्रोटीन बनता है। तो यहां देखो क्या हुआ है, एक्चुअल में ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है एमिनो एसिड के लिए। ये ग्रुप आर चेंज होता है, बाकी तो इतना कॉमन रहेगा एमिनो एसिड में। दूसरे किसी एमिनो एसिड के सामने आएगा उसमें भी बिल्कुल ऐसा ही होगा, ये आर ग्रुप चेंज होगा। आर बोले तो 20 टाइप के हो सकते हैं अलग अलग, एलेनिन, ग्लाइसिन, टायरोसिन, कुछ एमिनो एसिड। अब ये एमिनो एसिड जब अटैच होते हैं तो ये लिंक बनाते हैं, इसमें अमाइन, अमाइन ग्रुप कार्बोक्सी पे एनएसआर रिएक्शन करता है और यहाँ पे ये लिंक बनता है जहां से ये कनेक्ट हो रहे हैं। तो सामने वाला जानना क्या चाह रहा है, जो पॉलीपेप्टाइड है इसमें कितने प्रकार के अमीनो एसिड का यूज हुआ है। नाम तो वैसे उसने नहीं पूछा, लेकिन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो यहां देखो, ये एक पेप्टाइड लिंक आ गया, यहां देखो यहां भी एक पेप्टाइड कनेक्शन है, यहां भी एक पेप्टाइड कनेक्शन है। तो भाई ये पेप्टाइड कनेक्शन है, इसका मतलब इसको अगर कट करें तो ये एक अमीनो एसिड सेपरेट होगा, और एज यूजुअल इसको कट करें तो ये सेकंड पीस हो गया, और यहां से इसे कट करें तो थर्ड और ये फोर्थ, ये लो सर। और वैसे अगर आप नाम से भी तैयार कर रखा है तो ये, ये जो आर ग्रुप लगाया हुआ है ये आइसोब्यूटिल है। आइसोब्यूटिल बोले तो ल्यूसीन एमिनो एसिड है, ये पूरी स्ट्रक्चर ल्यूसीन है। आगे वाला ये जो दिया हुआ है ये सिस्टीन है। थर्ड वाला जो ये ग्रुप दिया हुआ है ये टायरोसिन का है। ये जो कार्बोक्सी इथाइल दिया हुआ है ये ग्लूटामिक एसिड का है। तो ग्लूटामिक है, टायरोसिन है, सिस्टीन है और ये अपन कहें तो ल्यूसीन है। तो इस तरह से वो इनके सिंबल वाला ऑप्शन ये भी दे सकता है। नेम अगर वो देना चाहे कि यहाँ पे कौन कौन से अमीनो एसिड ऐड हुए हैं तो ल्यूसीन ऐड हुआ है, ल्यूसीन के बाद अपन कहें तो सिस्टीन, सिस्टीन के बाद अपन कहें तो टायरोसिन, टायरोसिन के बाद अपन कहें तो ग्लूटामिक, यूं भी दे सकता था। हाँ, क्वेश्चन का दूसरा एक वैरायटी जिसमें अपने को अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर तैयार, पर हालांकि फिलहाल वो भी जानना चाह रहा है कितने अमीनो एसिड हैं, तो अपने को बताना था नहीं, आंसर देखो गड़बड़ होगी, फोर अमीनो एसिड है तो आंसर जो देना था वो कौन सा, टू, ये दोगे। Which one is biodegradable polyester polymer? देखो बायोडिग्रेडेबल के नाम पे अपने पॉलीमर चैप्टर में दो ही पॉलीमर दिए हुए हैं, पी एच बी वी और दूसरा नायलॉन टू नायलॉन सिक्स। लेकिन ये क्वेश्चन कई बार आया है, जैव निम्नीय बहुलक कौन सा है, लेकिन इस पे एक नई वर्डिंग ऐड की है, जैव निम्नीय पॉलीएस्टर। थोड़ी जल्दबाजी करोगे, जैसे अभी जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन में गड़बड़ हो रही थी, एमिनो एसिड कितने थे, फोर, हमने लगाया आंसर फोर, मैंने लगा दिया, तो ये मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। देखो यहाँ पे फोर कहाँ दिया हुआ, टू पे, ये मिस्टेक्स होती। ऐसे यहाँ पे अपन देखें तो सिर्फ अपन ने आधी बात पड़ी, जैव निम्नीय बहुलक कौन से हैं, तो अपना आंसर थर्ड जाएगा, क्योंकि नायलॉन टू सिक्स भी होता है और पी एच बी भी होता है। लेकिन नहीं, उसने अपने को कहा है पॉलीएस्टर, तो नायलॉन टू सिक्स में तो अमाइड लिंक होता है, तो यहां अगर अपन कहें तो poly beta hydroxy butyrate valerate, answer जो रहेगा वो कौन सा, सेकंड रहेगा। Next, which of the following set have only thermoplastic, कौन सा थर्मोप्लास्टिक बहुलक का है? तो देखो भाई गलाई पटेल नहीं, ये तो पहला ऑप्शन ही फिट नहीं बैठ रहा। गलाई पटेल अगर अपन कहें तो <coughs> एक फाइबर है, गलाई पटेल, गलाई पटेल जो है थैलिक एसिड और, अ, थैलिक एसिड के साथ एथिलीन ग्लाइकोल से आप जो ग्लाइपोटाइल पेंट वार्निश के लिए यूज करते हैं वो एक पॉलीएस्टर है। पॉलीएस्टर या पॉलीअमाइड जो है वो फाइबर में रखे जाते हैं। पी ए एन तो ये भी फाइबर है, तो ये ऑप्शन में नहीं आएगा। पॉलीथिन बिल्कुल, अ, एक थर्मोप्लास्टिक है। बैकेलाइट नहीं, थर्मोसेटिंग है। बैकेलाइट एक ऐसा मटेरियल है जो हीट करके एक ही बार शेप लेता है, लेकिन थर्मोप्लास्टिक को बार बार आप शेप चेंज कर सकते हो, तो ये नहीं आएगा। बैकेलाइट इसमें अलग कैटेगरी का हो गया और ये फाइबर कैटेगरी का। पीवीसी, पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन ये तीनों बिल्कुल सेम है। देखो जितने भी रबड़ हैं वो इलास्टोमर कैटेगरी में है, पॉलीएस्टर, पॉलीअमाइड और, अ, और, अ, और नॉन, ये तीनों जो है फाइबर में रखे जाते हैं। और उसके अलावा जो रिमेनिंग रहते हैं वो कौन से हैं, पीवीसी, पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन। ये वो मटेरियल है जिसको बार-बार हीट करके नई शेप दी जा सकती है, थर्मोप्लास्टिक में रखा जाएगा ये पूरा सेट। फिर अपन कहें यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, तो formaldehyde resin, formaldehyde, melamine formaldehyde, urea formaldehyde, phenol formaldehyde, ये सब थर्मोसेटिंग कैटेगरी के होते हैं, तो ये नहीं आएगा। तो इसलिए अपन कहें तो यहाँ पे थर्ड प्रॉपर आंसर है इसका जो थर्मोप्लास्टिक है। Next, match the following and select the correct option for the code. भाई आपके सामने मॉलिक्यूल दिए हुए हैं, उनके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है, मैच करनी है। बी एच टी, तो अगर आपने केमिस्ट्री इन एवरीडे चैप्टर देखा है तो B H T butylated hydroxytoluene कहें तो, अ, एक शोधन अभिकर्मक है, प्रतिअमल है, मधुरक है, प्रतिऑक्सीकारक है, तो ये भाई प्रतिऑक्सीकारक है। बी एच टी एक्चुअल में एक एंटीऑक्सीडेंट है, तो एक ही मैचिंग फोर से होगी, एक ही मैचिंग फोर से होगी। ये लो सब क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बाकी अगर आपको करना है सुक्रालोज, सुक्रालोज अपन कहें एस्पार्टमा, एलिटम, सुक्रालोज और, अ, सेकेरिन, ये आर्टिफिशियल स्वीटनर होते हैं, तो ये इसकी मैचिंग थ्री से होगी, बिल्कुल थ्री से हो रही है इसमें भी। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, एसिडिटी के लिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, इन सब का यूज होता है। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसे कहते हैं, एंटासिड के लिए एंटासिड की तरह काम करता है। टू, सोडियम लॉरिल सल्फेट एक डिटर्जेंट है, डिटर्जेंट अपन कहें तो किसके पर्पज से काम आता है, क्लीनिंग एजेंट। तो ये लो सब, हालांकि ये सब अपन नॉलेज के लिए मैच किया, बाकी इतना इजी क्वेश्चन था, आप फर्स्ट अटेम्प्ट में उसे करते क्योंकि बाकी किसी में प्रॉपर फर्स्ट मैचिंग ही प्रॉपर नहीं थी।
Arrange the following electrolyte in the increasing order of coagulation power of As2S3, arsenic sulfide, arsenic sulfide. तो जानते हैं अपन स्टूडेंट, ये एक नेगेटिव सोल होता है, इसको कोगुलेट करेगा इलेक्ट्रोलाइट का पॉजिटिव आयन, इलेक्ट्रोलाइट का पॉजिटिव आयन। तो हार्डी शुल्जे रूल के अकॉर्डिंग जो इलेक्ट्रोलाइट ज्यादा वैलेंसी वाला कैटायन देगा वो उतना ही अच्छा होगा। तो KCl के अंदर तो K plus है, यहाँ पर Ca plus two है, यहाँ पर Al plus three है और यहाँ पर Sn plus four है। तो Sn plus four सबसे ज्यादा अच्छा रहेगा नेगेटिव सोल को कोगुलेट करने के लिए। तो आप कह सकते हो कि इसमें SnCl4 के लिए F4 दे रखा है, तो बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर ये होगा।
Which of the following statement is incorrect in Haber process? Haber process ammonia formation की रिएक्शन है, उसके अंदर अपन आयरन काम में लेते हैं, तो इसमें यही लिखा है कि आयरन को काम में लेते हैं, फाइनली डिवाइडेड। हाँ, सरफेस एरिया बढ़ेगा तो ज्यादा बेटर रहेगा। Zeolite are used as catalysis in petrochemical industries for cracking hydrocarbons, ये बिल्कुल सही बात है। ZSM को काम में, ZSM 5 में एक जियोलाइट होता है जिसको अपन पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में काम में लेते हैं। Maltase enzyme is used for the conversion of glucose into maltose, है ना, ये स्टेटमेंट गलत है स्टूडेंट, और आपको इनकरेक्ट ही पूछा है, तो आंसर आपका ये हो गया। माल्टेज एंजाइम जो है वो माल्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, ग्लूकोज को माल्टोज के अंदर तो एमाइलेज, तो ये आंसर आपका गलत है, ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। Amylase in presence of sodium chloride, sodium ions are catalytically very active, तो ये बिल्कुल ठीक बात है। तो आंसर आपका कौन सा होगा इसमें, third. For reducing 1 mole of Fe plus two ions to Fe, the number of Faraday requires to. तो Fe plus two को अगर आपको रिड्यूस करना है तो अगर मोलों की भाषा में बात करें तो ये 1 मोल है, तो ये 2 मोल यहाँ पर इलेक्ट्रॉन हो गया और यहाँ पर 1 मोल Fe reduce होगा। 2 मोल इलेक्ट्रॉनों का चार्ज होता है स्टूडेंट्स 2 फेराडे, तो यहाँ पर आंसर कितना हो जाएगा, first. A solution of copper sulfate is electrolyzed for 10 minutes with a current of 1.5 ampere. What is the mass of copper deposited at the cathode? तो स्टूडेंट इसमें कॉपर को आप जो है वो डिपॉजिट करवा रहे हो, तो अपने को पता है कि 1 mole Cu plus two ions को अगर आपको डिपॉजिट करवाना है तो 2 फेराडे चार्ज की आवश्यकता पड़ेगी और उससे 1 मोल कॉपर डिपॉजिट होगा। 1 मोल कॉपर का मतलब 63.5 ग्राम को अपन डिपॉजिट कर देंगे। अगर आपको इसको कुलाम के अंदर लिखना है तो अपन लिख सकते हैं 96500 कुलाम चार्ज जो है वो रिक्वायर होगा 63.5 ग्राम कॉपर को डिपॉजिट करने में। तो स्टूडेंट्स आपके पास कितना है, है ना, आपको चार्ज दे रखा है 10 मिनट्स के लिए 1.5 एम्पियर, तो यहाँ पर इतना चार्ज जो है वो इतने इतने को करता है। तो आप ये बताओ कि 1 कुलाम कितने को करेगा, 1 कुलाम चार्ज कितने को करेगा, 63.5 अपॉन 2 इंटू 96500। और एक्चुअल में चार्ज अपने को दिया कितना है, है ना, तो चार्ज आप जानते हो आई इंटू टी होता है। 1.5 एम्पियर आपको दे रखा है, 10 मिनट्स, तो इसको अपन सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो इतना बेसिकली आपको चार्ज दे रखा है। इतने चार्ज से कितना डिपॉजिट होगा, तो इतने चार्ज से 63.5 तो 1 कूलम से इतना होगा और 1.5 point five into ten into sixty से कितना होगा, तो अपने इसको मल्टीप्लाई कर देंगे स्टूडेंट, 1.5 point five into ten into sixty upon two into nine six five zero zero. इसको स्टूडेंट आप कैलकुलेट करोगे तो आपके पास आंसर कौन सा आएगा, second. What is the sign of delta G naught and the value of K equilibrium for an electrochemical cell for which anode cell is 0.80 volt? अगर आपको एनोड सेल आपको दे रखा है अपने को 0.80 वोल्ट जो कि पॉजिटिव है, और अपन जानते हैं कि स्टूडेंट अगर इस सेल अगर आपके पास पॉजिटिव है तो डेल्टा जी आपके पास आएगा नेगेटिव आएगा। प्रोसेस क्या होगा, स्पॉन्टेनियस होगा। तो डेल्टा जी का मान तो नेगेटिव यहाँ पर भी दे रखा है और यहाँ पर भी दे रखा है। अब आप स्टूडेंट जानते हो कि डेल्टा जी बराबर minus R T L N K होता है, तो आपको पता है डेल्टा जी का मान नेगेटिव चाहिए तो आपको के क्या चाहिए बोलो, पॉजिटिव, ठीक है ना। पॉजिटिव का मतलब एक से ज्यादा, तो आंसर आपका कौन सा होगा, ये इसके कारण गलत हो गया, तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। तो उम्मीद है स्टूडेंट आपको इसमें अगर कोई एक दो क्वेश्चन में अगर आपके गलती हुई है, ठीक है, तो आपके सॉल्यूशन से आपने उस गलती को दूर किया होगा। और NEET एग्जाम का जो पेपर आपका होने जा रहा है उसमें ऐसी छोटी गलतियां आप नहीं दोहराए, बहुत आराम से जो है पेपर को आप ध्यान से पढ़कर सिली मिस्टेक ना हो, पूरे साल भर की मेहनत का पूरा निचोड़ आप निकाल पाओ, इसलिए बहुत शांति से ध्यान से पेपर को आराम से पढ़ के आपको करना है। निश्चित रूप से आप बहुत अच्छा करोगे। Best of luck, thank you.